हेलो एवरीवन, तो जो नए एस्पिरेंट्स होते हैं उनको प्रॉब्लम आती है, उनको डाउट होता है कि जो हम online exam देंगे, चाहे एसएससी का कोई भी एग्ज़ाम आप दे रहे हो, चाहे वो सीजीएल का हो, सीएचएसएल का हो या एमटीएस का हो, स्टेनोग्राफर का हो, कोई भी जो आप एसएससी का एग्ज़ाम देने वाले हैं उसमें इंटरफेस कैसा होता है, online exam आप कैसे देंगे, वो सारी चीज़ें मैं आपको लाइव डेमोन्स्ट्रेशन दूंगा इस वीडियो में। तो सबसे पहले जब आप सेंटर पे पहुंचोगे एसएससी के अपने एग्ज़ाम के अंदर, तो आपका पहले वहाँ पे रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको एक सिस्टम यानी कि कंप्यूटर अलॉट होगा। बहुत से बच्चों को ये भी डाउट होता है कि सर क्या कंप्यूटर हमको लेकर जाना होता है, लैपटॉप हमें क्या अपनी ले जानी होती है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। आप सेंटर पे जाओगे, बाकायदा वहाँ पे उनका ढेर सारे सिस्टम्स लगे हुए होते हैं उनके एग्जाम सेंटर पे, ठीक है। बिगिनर्स के लिए ये सारी चीज़ें भी बतानी होती है। फिर वहाँ पे आपको एक सिस्टम नंबर अलॉट होगा, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो सी जीरो जीरो वन, ये सिस्टम नंबर होगा। यहाँ पे जो भी नंबर आपको अलॉट होता है उस सिस्टम नंबर के सामने जाकर के आपको बैठ जाना है। प्रॉपर टेबल चेयर सब कुछ लगा होगा, वहां पे जाकर आपको बैठना है। यहाँ पर राइट साइड के अंदर आप देखो, यहाँ पे एक फोटो लगा हुआ होगा, ये आपका अपना फोटो होना चाहिए। यहाँ पे आपका नाम होगा और हो सकता है कि आपका रोल नंबर भी रहे, मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर रोल नंबर भी रहता है। तो जो भी डिटेल्स यहाँ पर स्क्रीन पे लिखी हुई हैं आपको मैच कर लेना है कि ये आपके मैच कर रहा है कि नहीं एडमिट कार्ड से, यानी आपका फोटो अपना होना चाहिए, नाम आपका अपना होना चाहिए। और यहाँ पर आप देखो जहाँ वन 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 ये चार बार वन लिखा हुआ है, यहाँ पर ही आपका रोल नंबर लिखा हुआ होगा, ठीक है। तो ये आपको सारी चीज़ें मैच कर लेनी है। अगर कोई भी चीज़ मिसमैच हो रही है, कोई भी चीज़ सही नहीं है, तो आपको अपने इन्विजिलेटर को तुरंत के तुरंत इन्फॉर्म कर लेना है, ठीक। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पर पासवर्ड का ऑप्शन आएगा, ठीक है। नीचे में जो ये पासवर्ड का आइकन है इसके अंदर आपको पासवर्ड डालना होता है। ये मैंने ऑलरेडी डालकर रखा हुआ है। आपको कैसे डालना है ध्यान रखोगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। वहां पे कंप्यूटर पे आपको जो कीबोर्ड मिलेगा उस कीबोर्ड का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना। उस कीबोर्ड का यूज करने पे आपका एग्जाम लॉक भी हो सकता है। तो थ्रू आउट द एग्जाम आपको वो वाला कीबोर्ड यूज नहीं करना। कीबोर्ड का वैसे भी काम मिनिमम होता है, यहाँ पर सिर्फ एकमात्र काम यहाँ पे आपको पासवर्ड एंटर करने के लिए होता है। तो पासवर्ड भी आप कीबोर्ड से नहीं डालोगे। यहाँ पर आप देखो एक कीबोर्ड का आइकन आ रहा है राइट साइड के अंदर, इसमें आप एक बार ऐसे क्लिक करोगे अपने माउस से तो यहाँ देखो एक वर्चुअल कीबोर्ड आपके सामने ओपन हो जाएगा। इससे आप जो भी चीज़ इंटर करना चाहते हो, पासवर्ड में जो भी डालना चाहते हो, आप इसको डाल सकते हो। तो पासवर्ड वगैरह डालकर आप रख लोगे। साइन इन आपको इमीडिएटली नहीं करना, इसका भी ध्यान रखेंगे। साइन इन करने के लिए जो एग्जाम इंचार्ज होगा वही आपको अनाउंस करेंगे कि देखो अब आप लोग साइन कर लो, ठीक है, साइन इन कर लो, साइन इन कर लो, ऐसा वो लोग अनाउंस करेंगे। तो जब अनाउंसमेंट होगा तभी आपको साइन इन करना है। उससे पहले अगर गलती से क्लिक हो भी गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, साइन इन होगा नहीं। सर्वर में सारी चीजें सेट होती है, तो जब वो बोलेंगे तभी आपको साइन इन करना है, ठीक है। मैं एक एक चीज डिटेल्स में समझा रहा हूं ताकि एग्जाम में आपको रत्ती भर का कंफ्यूजन ना हो, ठीक। अब जब आप लोग को अनाउंसमेंट आएगा कि आप सब साइन इन कीजिए, तब आपको यहाँ पर साइन इन के बटन पे क्लिक करना है। तो अब यहाँ पे आपको साइन इन के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद क्या चीजें होती हैं वो देखते हैं।
तो जैसे ही आप साइन इन कर लोगे सक्सेसफुली तो यहाँ पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दिखाई जाएंगे, ठीक है। इन इंस्ट्रक्शंस को आप पढ़ सकते हो, बट इसमें कोई खास ऐसी तोप चीज़ें नहीं लिखी होती। ये सारी चीज़ें आपको एडमिट कार्ड में भी आपके मिल जाएगा, तो कोई आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। इस video को अगर आप देख करके जाओगे तो ये सारी इंस्ट्रक्शन नहीं भी पढ़ने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट पढ़ लो तो अच्छा होगा। इसको आप इंग्लिश में भी पढ़ सकते हो, यदि आप हिंदी में पढ़ना चाहते हो तो यहाँ पर ड्रॉप डाउन मेन्यू से इसको हिंदी कर सकते हो, या इंग्लिश से हिंदी कर दी और सारी चीज़ें हिंदी में भी पढ़ सकते हो। तो जिस भी भाषा में आप कंफर्टेबल हो आप इसको पढ़ सकते हो। यहाँ पे आपका फोटो थ्रू आउट आता रहेगा, ठीक है। उसके बाद इसको यहाँ पे नेक्स्ट कर लेना। अब यहाँ पर देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, ये अभी अपडेटेड चीज़ें हैं, ये चीज़ें आपको पुरानी वीडियोज़ में नहीं मिलेंगी। यहाँ पे क्या है, सबसे पहले आप देखो यहाँ पे एक रेड कलर का कुछ चीज़ लिखा हुआ है और नीचे आपको ये एक स्टेटमेंट लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। एक से दो, दो से तीन या उससे ज़्यादा सेंटेंसेस भी यहाँ पे हो सकते हैं। कोई भी रैंडम सेंटेंस यहाँ पर एक हिंदी भाषा में और एक इंग्लिश भाषा में दोनों में लिखा हुआ होगा। आपको क्या करना है कि आपके जो अटेंडेंस शीट आपको मिलेगा, जो एग्जामिनर होंगे वो आपको अटेंडेंस शीट देंगे जिसमें आपका नाम वगैरह पहले से होगा, कुछ चीज़ें आपको भरनी होती है, फोटो वगैरह आपका पहले से वहां पे रहेगा। उसी में एक स्पेस दिया हुआ रहेगा, उस स्पेस में या तो इंग्लिश में या तो हिंदी में ज्यों का त्यों जो लाइन यहाँ पे लिखी हुई है वो सारे लाइन को आपको कॉपी करना है। ये अटेंडेंस के लिए, आपके आइडेंटिटी वेरिफिकेशन के लिए बहुत जरूरी होता है। तो इसको हूबहू लिखना है, केवल हिंदी में या केवल इंग्लिश में लिखना। अगर आप और रनिंग हैंडराइटिंग में लिखोगे, कैपिटल में नहीं लिखना। जैसे कैपिटल ये टी है, टी कैपिटल है तो आपको भी टी कैपिटल लिखना है, फिर ओ स्मॉल है तो ओ स्मॉल लिखना है, ऐसे स्पेस स्पेस देना है, कॉमा कभी नहीं छोड़ोगे, कोई फुल स्टॉप कुछ भी नहीं छोड़ना। तो या तो हिंदी में लिख लो या तो इंग्लिश में लिख लो, दोनों में लिखने की गलती आपको नहीं करनी है, ठीक है। इसके लिए लगभग आपको 10-15 मिनट का समय मिलेगा, तो हड़बड़ी नहीं करते हुए सही से अच्छे से देख देख कर कॉपी करोगे, वो सेम टू सेम चीज़ें आपको अटेंडेंस शीट में लिखना होता है। उसके बाद यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा इंस्ट्रक्शंस होंगी, ये सारी चीज़ें भी आप पढ़ सकते हो। और नीचे में आपको यहाँ पर लैंग्वेज सिलेक्शन का ऑप्शन मिलेगा। ये है आपका डिफॉल्ट लैंग्वेज, यानी थ्रू आउट द पेपर आप अपने क्वेश्चंस को किस भाषा में देखना चाहते हो। तो अगर कोई बंदा है, मान लो वो इंग्लिश में देखना चाहता है तो वो इंग्लिश ले सकता है, हिंदी में या दूसरे भाषा में, तो जो भी ऑप्शन होगा उसके हिसाब से वो चूज कर सकता है। तो मान लो मैंने इंग्लिश सेलेक्ट कर लिया, अब जिन हिंदी मीडियम वाले को भी के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखो एक चेकबॉक्स होगा, इस चेकबॉक्स पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। इस पर हमने क्लिक कर लिया और ये I am ready to begin वाला ऑप्शन आपके लिए अवेलेबल हो जाएगा। बट ये भी तुरंत ओपन करने से खुलेगा नहीं, क्योंकि इसके बाद भी लगभग आपको 10 मिनट 15 मिनट जो समय दिया जाता है ये वाला कॉपी करने के लिए, तो ये जब तक आप कर नहीं लोगे, जब तक सर्वर से ओके नहीं होता तब तक आप I am ready to begin कर भी दोगे तब भी कुछ खुलेगा नहीं। इसीलिए आपको वेट करना है अनाउंसमेंट का। जब वहां से आपको अनाउंसमेंट हो जाएगा कि अब आप I am ready to begin पे क्लिक कर दो, तभी आपको क्लिक करना है। अगर उससे पहले क्लिक कर भी दिए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपको बस बोला जाएगा कि आप दो मिनट रुको, पांच मिनट रुको, ऐसे आपको एक टाइमर आता रहेगा। तो आपको I am ready to begin तभी करना है जब एग्जामिनर्स आपको अनाउंस करेंगे। एक साथ सारे बच्चे I am ready to begin पे क्लिक करते हैं और फिर सर्वर में टाइम रिसेट हो जाता है। इस तरह का इंटरफेस फिर आपका ओपन होएगा। यहाँ पे आपके देखो, यहाँ पर आपका क्वेश्चन आ रहा है, ये क्वेश्चन नंबर वन है, एक बार में एक सवाल आएगा और जो आपने डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज सेलेक्ट की थी, जैसे मैंने इंग्लिश किया था तो ये इंग्लिश में आएगा। अब मान लो आपने सारा कैलकुलेशन किया, आपको रफ शीट और पेन पेपर सब कुछ वहाँ पे मिलेगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। मान लो आंसर आपको ये लग रहा है तो आपने इसमें क्लिक कर लेना है और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ राइट साइड में आप देखो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है, मुझे लगा कि भाई ये मुझे इंग्लिश में समझ नहीं आ रहा, मैं हिंदी में देखना चाहता हूँ, तो आप यहाँ से इंग्लिश को हिंदी में बदल लो। यहाँ पे राइट साइड में है, इसको हिंदी में आपने कर लिया, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। उसके बाद फिर आपको जो भी ऑप्शन सही लगे वो सेव एंड नेक्स्ट कर लो। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से पूरी वीडियो को देखना, अदरवाइज डाउट रह जाएगा। अब आपको लग रहा है नहीं वापस इंग्लिश में देखना चाहता हूँ, तो वापस इंग्लिश में कर लो, ठीक है। उसके बाद इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप डायरेक्ट यहाँ से राइट साइड में देखो कि सारे क्वेश्चंस भी आपको आ रहे हैं। आपका मन किया कि नहीं हम डायरेक्ट क्वेश्चन नंबर फोर में चलते हैं, पर थ्री में जो आपने ऑप्शन को मार्क किया था उसको आपने सेव नहीं किया था, इसलिए वो सेव हुआ नहीं। देखो ग्रीन से वो सारे क्वेश्चंस दिख रहे हैं जो आपने सेव एंड नेक्स्ट सही से कर दिया है। रेड से वो दिख रहा है जिसने आपने विजिट तो किया बट उसका आंसर आपने अभी तक मार्क नहीं किया है। तो थ्री में आपने जो क्वेश्चन को मार्क किया था वो सेव नहीं हुआ, इसलिए हमेशा सेव एंड नेक्स्ट जरूर करना है, ठीक है। अब मान लो इस क्वेश्चन का आंसर आपको लग रहा है कि ए हो तो सकता है बट आप दोबारा देखना चाहोगे, तो यहाँ पर mark for review and next, इस पे भी आप क्लिक कर सकते हो। अगला क्या है, अगर आप इसमें चाहते हो कि नहीं इसको मैं बाद में सॉल्व करूंगा, ये थोड़ा लेंदी क्वेश्चन है बट मैं बना सकता हूँ, तो direct mark for review and next कर दो। इससे क्या होगा, ये पर्पल कलर से यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे दिख जा रहा है, बाद में आप दोबारा से इसको आकर चेक कर सकते हो, बाद में देखा जाएगा। और जिसमें आपने मार्क फॉर रिव्यू और नेक्स्ट करके लेकिन आंसर भी टिक किया है वो वाले क्वेश्चंस भी कंसिडर किए जाएंगे, इसलिए उसके बारे में टेंशन लेने की बात नहीं है, ठीक। तो इस तरह से आप सारे क्वेश्चंस को आगे अटेम्प्ट करोगे, save and next save and next करते जाओगे। और सब्जेक्ट अगर आप चेंज करना चाहते हो, मान लो कोई मैथ से रीजनिंग डायरेक्ट जाना चाहता है, तो ऊपर में ही देखो आपको सब्जेक्ट चेंज करने का ऑप्शन आ रहा है। आप जरूरी नहीं है कि मैथ से स्टार्ट करो, कोई रीजनिंग से भी स्टार्ट करना चाहे तो कर सकता है। और बाकी दूसरे सब्जेक्ट भी यहाँ पर आएंगे, ये मैं डेमो पर्पस के लिए यूज कर रहा हूँ, इसलिए सारी चीजें एक साथ नहीं दिख रही हैं। एक चीज आप और ध्यान रखना कि अगर मान लो यहाँ पे एक आंसर आपने टिक किया बट आपको लग रहा है कि नहीं इसका आंसर मुझे पता नहीं है, मैं इस क्वेश्चन को छोड़ना चाहता हूँ, गलती से टिक हो गया था, तो यहाँ पे आप देखो क्लियर रिस्पॉन्स का भी ऑप्शन आपको दिख रहा है, इससे आप क्लियर कर सकते हो और फिर आगे बढ़ जाना, तब फिर आपको कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। सबमिट का जो बटन है ये आपका ऑफ रहेगा, जब तक यहाँ टाइमर चल रहा है तब तक आप सबमिट नहीं कर सकते हो। सबमिट हमेशा ऑटोमेटिकली होगा, आपको मैनुअली सबमिट करने की कोई आवश्यकता नहीं है। जब सर्वर पे टाइम खत्म हो जाएगा तब पेपर आपका ऑटोमेटिकली सबमिट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका पूरा का पूरा इंटरफेस चलता है। इसमें मैंने सारी चीजें कवर की, मार्क फॉर रिव्यू वाले पार्ट को भी कवर किया है। जो पार्ट आपको व्हाइट में दिख रहा है वो आपने ऐसे क्वेश्चन है जो अभी तक आपने विजिट नहीं किया, तो रैंडमली आप किसी भी क्वेश्चन को यहाँ पे राइट साइड से क्लिक करके विजिट कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से सारी चीजें हो गई। अब मुझे नहीं लगता कि कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस हुआ होगा, तो सारी चीजें यहीं पे मैंने कवर कर लिया है।
तो I hope इस वीडियो से आपको यूजफुल जानकारी मिल गई होगी। अगर सेम इंटरफेस पे आप टेस्ट सीरीज की प्रैक्टिस करना चाहते हो तो टेस्ट बुक आपको हूबहू सेम इंटरफेस मुहैया करवाता है। इससे आपकी परफेक्ट प्रैक्टिस हो जाएगी। एग्जाम से पहले आपको दो तीन बार प्रैक्टिस जो है कर लेनी चाहिए टेस्ट बुक के ऊपर। तो mock test, previous year papers, चाहे एसएससी के कोई भी एग्जाम हो, रेलवे का कोई भी एग्जाम हो या बैंक के कोई भी एग्जाम हो, सारा का सारा आपको एक पास लेना होगा और उस पास में आपको एक साल तक पूरा कंप्लीट एक्सेस मिलता है। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे वो अवेलेबल है। तो अगर आप चाहो तो टेस्ट बुक का पास बाई कर सकते हो। कूपन कोड क्लस्टर का इस्तेमाल करना तो हमेशा जो मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट है वो मिल जाएगा। तो कूपन कोड CLUSTER इसको जरूर अप्लाई करना। I hope आपको वीडियो से कुछ यूजफुल जानकारी मिली होगी। अगर जानकारी यूजफुल लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हो। मेरा नाम है ऋषिकेश, जय हिंद।